खूबसूरत लगेंगे। दोस्तों, आज का वीडियो उन सभी डीआईवाई लवर्स के लिए है जिनको डीआईवाई देखना बहुत पसंद है, डीआईवाई करना पसंद है, लेकिन उतनी ज़्यादा मेहनत वाले डीआईवाई पसंद नहीं है। तो मैं आप सबके साथ में शेयर करूंगी आज कुछ ऐसे कुशन कवर जो कि देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे, लेकिन उनके एफर्ट उतने ही कम रहेंगे, यानी कि आप उनको झटपट से बना सकते हैं कम मेहनत में और कम सामान में। यूजुअली मैं जो भी डीआईवाई आप सबके साथ में शेयर करती हूँ वो ऐसे शेयर करती हूँ कि पॉकेट फ्रेंडली हों और सस्टेनेबल भी हों साथ ही साथ, है ना। तो इसलिए आज का डीआईवाई आप सबकी रिक्वेस्ट पर मैं शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली एक कमेंट आया था मेरे पास कुछ टाइम पहले कि आप हमारे साथ में थ्री डी जो कुशन कवर हैं उनका डीआईवाई शेयर कीजिए। तो मैंने कहा एक क्यों, एक से आपका भी मन नहीं भरेगा और मेरा भी मन नहीं भरेगा। फेस्टिवल सीज़न आ रहा है तो उससे पहले ही फेस्टिवल की थोड़ी सी तैयारी कर ली जाए, कुछ अच्छे अच्छे कुशन कवर बना लिए जाएं। अभी शेयर कर रही हूँ, फिर कुछ और कुशन कवर बनाऊँगी वो आगे शेयर करूँगी कुछ टाइम के बाद में। फ़िलहाल अगर ये वीडियो पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर करना। चलिए शुरू करते हैं। पहले कुशन कवर आइडिया के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो कुशन कवर जो कि ऑफ वाइट कलर के हैं। आप चाहें तो सिल भी सकते हैं और रेडीमेड भी ले सकते हैं। मैं इनका लुक चेंज करना चाहती हूँ इसलिए इनका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है फैब्रिक ग्लू, ये आपको स्टेशनरी शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर रैंडमली मैं फैब्रिक ग्लू की डॉट्स लगा रही हूँ, जिससे कि इसके ऊपर मुझे लगाने हैं मिरर, जो क्राफ्ट वाले मिरर होते हैं। ये मैंने राउंड शेप के लिए हैं और इन मिरर्स को इसके ऊपर मैं लगा दे रही हूँ। अगर आपका फैब्रिक प्लेन भी है तभी भी आप सेम इसी तरीके से रैंडम लगाएंगे तो भी अच्छा लगेगा। जब ये मिरर का ग्लू सूख गया है उसके बाद में मैंने लिए हैं इस तरह के रिंग आते हैं, प्लास्टिक के रिंग होते हैं, इनके ऊपर कढ़ाई की भी होती है और ये भी आपको लेस वाली शॉप पर आसानी से मिल जाते हैं। ये पचास पैसे का एक होता है मेरे ख्याल से। हाँ, मैंने तो इकट्ठे लिए थे बहुत पहले, तो मेरे पास ये पड़े हुए थे काफ़ी टाइम से, तो मैंने सोचा चलो इसमें इसका इस्तेमाल कर लेती हूँ। तो बस जब ये हमारे मिरर सूख जाएंगे ना, अच्छे से मिरर वाला ग्लू सूख जाएगा, तो इनको भी हम ग्लू लगा करके ही इस तरीके से आसानी से चिपका देंगे। तो देखिए मैंने एक के ऊपर तो बिल्कुल प्लेन कर दिए और मेरे जो मिरर की रिंग थी ना वो ख़त्म हो गई थी, तो फिर मैं मार्केट में ढूंढने के लिए गई थी लेकिन सेम मुझे मिली नहीं। तो एक मैंने कर दिया है ये रस्ट कलर का, लेकिन दोनों ही एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। कितना आसान है ये बनाना और कितनी कम मेहनत में बन गया। और आप यकीन जानिए ये बिल्कुल भी नहीं निकलता है, क्योंकि मैंने सोचा था कि इसको मिक्स एंड मैच कर देती हूँ, दोनों के ऊपर रस्ट और पिंक दोनों आ जाएगा, लेकिन ये सुंदर कुशन बन करके तैयार हो गए हैं और मुझे लग ही नहीं रहा कि ये वही पुराने कुशन कवर हैं जो बिल्कुल नए लग रहे हैं। और मैंने ना कोशिश की थी कि सेम मुझे मिल जाए इस तरह का रिंग, लेकिन मुझे मिला नहीं। और फिर उसके बाद में मैंने इसको छुटाने की भी बहुत कोशिश की, लेकिन एक भी रिंग निकला नहीं। मैंने चाकू से और कई चीज़ों से निकालने की कोशिश की, लेकिन ये नहीं निकला। बिल्कुल आराम से वॉश कर सकते हैं आप, मशीन वॉश, हैंड वॉश बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। फैब्रिक ग्लू से काम थोड़ा आसान हो जाता है, इसलिए मैं फैब्रिक ग्लू का पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ। साड़ी बनाई थी, आप सबके साथ में शेयर की थी, आप सबको काफ़ी पसंद आई थी। बाय the way, मेरी साड़ी वाले वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर चेक कीजिएगा। दो साड़ियाँ मैंने आप सबके साथ में शेयर की थी, फैब्रिक लेकर के बनाई थी। साड़ी वाली वीडियो तो आपको चैनल पर मिल जाएगी, आप सर्च कर लीजिएगा। फ़िलहाल बनाते हैं दूसरे कुशन कवर। इनके लिए मैंने लिए है ये ऑलिव ग्रीन कलर के मेरे पास दो कुशन कवर हैं और उनको भी मैं चेंज कर रही हूँ। अगर आप चाहें अगेन फिर से कपड़ा लेकर के सिल सकते हैं। तो इनको भी मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने राउंड क्राफ्ट मिरर लगाए हैं छोटे वाले, ग्लू की हेल्प से वही फैब्रिक ग्लू लगाया है। और उसके बाद में ये लिए हैं मैंने ड्रॉप शेप के मिरर, छोटे वाले और बड़े वाले, दो साइज़ के मैंने लिए हैं और इनको मैं रैंडमली लगा रही हूँ। कहीं कहीं पर मैंने बड़े लगाए हैं, कहीं कहीं पर मैंने छोटे लगाए हैं। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं कुशन कवर इस तरीके से। देखिए मैंने दो तैयार कर लिए हैं। बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है, लेकिन बहुत स्टाइलिश लगते हैं। लेकिन इसको लगाते समय सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपने ग्लू अच्छे से लगानी है और जब तक ग्लू सूख ना जाए तब तक इनका इस्तेमाल नहीं करना है। तो देखिए मेरे दोनों कवर्स बन करके कितने सुंदर लग रहे हैं ना। और एक और है मेरे पास इसी तरह का कुशन जो मैंने रेडीमेड लिया था और ये देखिए तीनों ही एक दूसरे को अब कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। कितने प्यारे लग रहे हैं ना, अब तो कोई कह ही नहीं सकता कि ये मैंने मार्केट से नहीं परचेज़ किए। तो चलिए बना लेते हैं एक और कुशन जो कि मैं बना रही हूँ रेक्टेंगल साइज़ में। और इसके लिए मैंने लिया है बारह बाई अठारह का फैब्रिक, यानी कि डबल फैब्रिक कर लिया है और बारह बाई अठारह का लिया है दो टुकड़े। मेरे पास एक लंबा टुकड़ा था तो मैंने इसको डबल कर लिया है। इसके दोनों साइड के किनारे मैंने सिल लिए हैं जिससे कि मुझे ज़िप लगाने में बाद में आसानी हो, और साइड के पोर्शन ऐसे ही छोड़ दिए हैं। इसके ऊपर हम करेंगे कुछ काम। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से इंची टेप रख करके एक एक इंच छोड़ते हुए एक एक इंच पर मैंने मार्किंग कर ली है। तो इस तरीके से आप चाहे तो पास-पास भी कर सकते हैं, दूर-दूर भी कर सकते हैं, ये पूरी तरीके से आपकी अपनी इच्छा है। मार्किंग करने के बाद में मैंने पास-पास में और भी मार्किंग कर दी है और इसके बाद में लिया है मैंने हॉट पिंक कलर का एक एंकर का थ्रेड, जिसको मैंने डबल करके एक कढ़ाई वाली सुई में डाल करके इसके ऊपर कच्चे टाके की तरह कढ़ाई कर लूँगी ऊपर के साइड से। आप सब मुझसे पूछते हैं कई बारी कमेंट करके कि आप इतना एक्टिव कैसे रहते हैं, इतनी एनर्जी कहाँ से है आपके अंदर। तो ये एनर्जी केवल एक आदत की वजह से ही है। मेरी एक आदत है कि मैं कभी भी खाली नहीं बैठती हूँ। अपने काम को, अपने दिन को इस तरीके से प्लान करती हूँ कि मैं सारा दिन बिज़ी रहूँ, और उससे क्या होता है कि हमारे खुद के व्यक्तित्व में बहुत ज़्यादा निखार आता है। अगर आप अपना चिंतन और मनन करेंगे भविष्य को लेकर के, हर दिन का सुबह से लेकर के शाम तक का आपका दिन क्या गया, कैसा गया, क्या सीखा आपने, आप पहले से बेहतर हुए हैं कि नहीं, और ये आदत अगर आपके अंदर पड़ जाएगी तो आप एक बेहतर इंसान होने के साथ-साथ एनर्जी का लेवल भी आपके अंदर बढ़ता चला जाएगा। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जिसकी वजह से मैं इतनी एनर्जाइज रहती हूँ। हाँ, साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें और भी करनी होती हैं जो कि मैं समय-समय पर आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो कुछ चीज़ें ऐसी ज़रूर करनी चाहिए जो अच्छी लगती हैं करने में, जैसे कि मुझे घर को ऑर्गेनाइज़ करके रखना, सजाना, घर के लिए कुछ ऐसा करना जो मेरे हाथ में है या जो मेरे पास जितने भी सोर्सेज अवेलेबल हैं उन सोर्सेज के अंदर ही अपना बेस्ट परफॉर्म करने के लिए मैं जो भी कुछ कर सकती हूँ अपने घर के लिए, वो करने की हैबिट ही मुझे एनर्जाइज रखती है। मेरी बातों का मतलब आप समझ गए होंगे। तो देखिए, बातों बातों में मैंने इतना जो कच्चा टाका था पूरे में कर लिया है। बहुत ही आसान है, आसानी से हो जाएगा। अगर आपको सिलाई नहीं भी आती, कढ़ाई नहीं भी आती, लेकिन आपको ये सब देखने का शौक़ है या करने का शौक़ है, तो बस एक बार इनिशिएटिव लेने की देर है।
तो ये भी हो गया है हमारा एम्ब्रॉयडरी और अब इसके ऊपर लगाऊंगी मैं ज़िप। तो ये है मेरे पास ज़िप और ज़िप को यहाँ आगे की साइड में अटैच करूँगी, जिससे कि यहाँ से ज़िप ओपन किया और आराम से हमारा जो कुशन है वो इसके अंदर आ जाएगा। उसके बाद में अभी इसके अंदर थोड़ी सी और कलाकारी करनी है <laughs> जिससे कि ये थोड़ा सा सुंदर लगे। अभी तो ये सिंपल सा लग रहा है, लेकिन हमें इसे सुंदर बनाना है जिससे कि ये थ्री डी लुक दे। वैसे भी अभी भी अच्छा लग रहा है।
ज़िप लगाने के लिए हमने क्या किया, अपने फैब्रिक को सीधा रखा है और ज़िप को अंदर के साइड में, जो सीधी ज़िप है उसको अंदर के साइड में रखा है। इस तरीके से सिलाई लगा दी सिंपल सी, और जब यहाँ पर पूरी सिलाई लग जाएगी तो उसके बाद में मैं एक और टॉप स्टिच लगा दूंगी, जिससे कि इसके ऊपर बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग आए और जब हमारी ज़िप लगेगी तो उसको खोलने में, बंद करने में इजी रहेगा। तो वैसे अगर आपको समझ में आ गया है तो बहुत ही सिंपल सी तरीका मैंने आपके साथ में शेयर किया है। अगर नहीं समझ में आया तो मैंने बहुत बार आप सबके साथ में शेयर किए हैं अपने कुशन कवर, अपने बैग्स वगैरह में।
ज़िप लगाने का तरीका, आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं। बाय the way मेरे काफ़ी सारे स्टिचिंग रिलेटेड वीडियो हैं। अगर आपको घर के लिए ऑर्गेनाइज़र्स और बहुत ढेर सारी चीज़ें, इवन अगर आप बेडशीट भी बनाना चाहते हैं तो वो भी मैंने आप सबके साथ में बेडशीट, दोहर, रनर, बहुत सारी चीज़ें शेयर की हुई हैं, तो आप मेरी स्टिचिंग प्लेलिस्ट ज़रूर देखें। अब तो मैं अपने घर पे जैसा मेरा मन होता है या जैसा मेरा बजट होता है मैं चीज़ें ख़रीद भी लेती हूँ, लेकिन मुझे उससे ज़्यादा शौक़ है घर पर बनाने का। मैं और आपको यकीन दिलाऊँ, मेरे खुद के हाथ की बनाई हुई चीज़ें मेरे जितने भी नोन हैं उनको ज़्यादा पसंद आती हैं। मैंने अभी आप सबके साथ में हाल फ़िलहाल में ही एक शेयर किया था डाइनिंग टेबल और चेयर का कवर, रनर और प्लेसमेंट वगैरह। वो किसी को इतने पसंद आए कि उन्होंने मुझसे लिए हैं, तो मैंने उनको दिए, बहुत पसंद आए। तो मेरी कहने का मतलब ये है कि जब आप कोई भी चीज़ को मन से करते हैं तो उसका रिज़ल्ट भी अच्छा आता है और फिर वो औरों को भी पसंद आते हैं। आपकी जो खुशी होती है वो आपके प्रोजेक्ट में झलकती है और वो ही चीज़ दूसरों को भी रिफ्लेक्ट करती है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर ज़िप लगा दी एक साइड में और फिर ज़िप को सीधा करके मैंने इस तरीके से लगा दी यहाँ पर भी। पूरी ज़िप है ये आपको किसी भी उस वाली शॉप पर मिल जाएगी जहाँ पर स्टिचिंग का जितना भी सामान मिलता है, और ये सस्ती ही आती हैं, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं आती हैं। अब ये जो मैंने कुशन बनाया है इसमें बहुत सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। चाहे तो लेज़ी डेज़ी की कढ़ाई कर सकते हैं। बाय the way अगर आपने नहीं देखी है तो मैं आपके साथ में, अगर आप चाहते हैं कि मैं शेयर करूँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आप सबके साथ में जल्दी ही शेयर करूँगी। और भी कढ़ाई वाले जो कुशन कवर है वो, तो इसमें आप मिरर्स भी लगा सकते हैं, आप इसमें सीक्वेंस लगा सकते हैं। सीक्वेंस वाले भी मैंने आप सबके साथ में कुशन शेयर किए हैं। तो ये एक साइड में लगा दी ज़िप और फिर ये दूसरे साइड में भी मैंने इस तरीके से यहाँ पर सिल करके मैं लगा दूँगी। और जो बाकी का था यहाँ पर साइड में भी मैंने दो सिलाई लगा दी। इसके बाद में मैंने कर लिया अपने कुशन को सीधा, और सीधा करने के बाद में मैं यहाँ पर लगा रही हूँ वही अगेन, क्योंकि मैं मैचिंग का बना रही हूँ तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ राउंड वाले मिरर, क्राफ्ट मिरर, अपने फैब्रिक ग्लू की हेल्प से। पहले फैब्रिक ग्लू लगाऊंगी, डॉट लगा दूंगी, फिर अपना मिरर लगा दूंगी और जब ये मिरर सूख जाएंगे फिर अगेन इनके ऊपर हमें चारों तरफ सर्कल में लगाना है ग्लू और उसके बाद में लगाना है हमें रिंग। यहाँ पर रिंग मैंने अभी इसलिए रख करके देखे जिससे कि कहीं पर भी कोई भी अनइवन ना लगे, मतलब एक जैसा ही लगे, अच्छे से सब सेट हो जाएं जहाँ जहाँ पर मुझे चाहिए इस तरीके से। फ़िलहाल ये बनने के बाद में कुछ ऐसा ही लगेगा। तो मैंने पहले मिरर सारे स्टिक कर दिए, जब दो घंटे बाद मिरर सूख गए तब मैंने ये लगा दिए हैं सारे इसके जो प्लास्टिक वाले सर्कल थे। बाद में जब ये सूख गया तो मैंने कुशन डाल दिया है इसके अंदर और ये देखिए मेरा कुशन ये वाला भी बन करके तैयार हो गया।
मैंने इसको बिल्कुल ही सिंपल रखा है। इसमें चाहें तो हॉट पिंक कलर के अगर टेसल लगा देंगे तो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा, लेकिन मेरे पास चूँकि काफ़ी सारे टेसल वाले कुशन कवर हैं इसलिए मुझे अभी टेसल वाले पसंद नहीं आ रहे हैं कुछ दिनों से, तो मैं इनको सिंपल ही रख रही हूँ। दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। कुछ भी अच्छा लगा, कुछ भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए। Thank you so much for watching. मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then be happy, be active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.